राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार, प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल, उप मुख्यमंत्री अजीत पवार, गढ़चिरौली जिले के नेता, पूर्व मंत्री और अहेरी विधानसभा क्षेत्र के विधायक राजे धर्मराव बाबा अत्राम के कार्य और नेतृत्व में विश्वास रखने वाले राजे धर्मराव बाबा अत्राम जैसे ही शामिल हुए। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने फरवरी 2022 में शहर में राजनीतिक दलों को लेकर जीवंत चर्चा की। राकपा की ओर से देसाईगंज स्थित भवन में पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक व पार्टी प्रवेश कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अपने प्रवेश के बाद से राकपा को एक बार फिर जीवंत और युवा नेतृत्व मिला है। पार्टी के नेता और उद्घाटन अध्यक्ष धर्मराव बाबा अत्राम ने सभी पार्टी कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दिया और कहा कि पार्टी का नाम मजबूत किया जाना चाहिए और पार्टी को एकता में आम जनता की सेवा करने के लिए राष्ट्रवादी पार्टी बनना चाहिए। आरएके के कई गणमान्य व्यक्तियों ने पार्टी में शामिल होने के लिए पार्टी कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दिया और उनके भविष्य के प्रयासों में सफलता की कामना की। अहेरी विधानसभा क्षेत्र के विधायक धर्मराव बाबा अत्राम, महाराष्ट्र राज्य योजना समिति के विशेष आमंत्रित सदस्य यूनुस शेख, राकन के नेता नाना नाकाड़े, राकन के जिलाध्यक्ष रविंद्र वासेकर, लीलाधर गड़कर, राकन के अध्यक्ष विजय गुरुद्वारा, राकन के जिला उपाध्यक्ष योगेश नंदगावे, जिला महासचिव और वरिष्ठ नेता श्याम धैत, जिला संगठन सचिव विलास गोटफोड़े, राकन के देसाईगंज तालुका अध्यक्ष और उप पंच क्षितिज के, राकन के अरमोरी तालुका अध्यक्ष और सरपंच संदीप ठाकुर, राकन के तालुका रामखेत, देसाईगंज शहर के अध्यक्ष लतीफ शेख, देसाईगंज उपाध्यक्ष रोशन शेंडे, राका के वरिष्ठ नेता पठान सर, आरके के वरिष्ठ नेता शैलेश पुट्टुवार, कला एवं संस्कृति विभाग के जिला अध्यक्ष भुवन लिल्हारे, देसाईगंज सोशल मीडिया प्रमुख तालुका अध्यक्ष कपिल बोरकर समेत बड़ी संख्या में राका पदाधिकारी व कार्यकर्ता मौजूद थे। कार्यक्रम की शुरुआत लतीफ शेख ने की और इसकी मेजबानी रोशन शेंडे ने की थी। बीसीएन न्यूज के लिए अहेरी से आसिफ पठान की रिपोर्ट।